आज हिंदी नौलेच के इस विडियो में समुंदरों के पानी के गहराईू में बसने वाले एक ऐसी जीब के बारे में बात करेंगे जिसके उपर काफी मदभेथ है और दुनिया भर में ऐसे ना जाने कितने लोग है जिनका ये मानना है कि समुंदरों में रहने वाली ये में प्रजाती सच में ही होते हैं वही कुछ लोग ऐसे भी होंगे इसके मौजूदगी को सिवा कलपना के ज्यादा महत तो नहीं देता है और आज के इस वीडियो में ऐसी लोगों के इस सोच को हिला देने के लिए ही बनाया गया है अगर हिंदी नौलेच की इस चैनल को एक ऐसी रहष्च में प्रजातिया नजर आती है जिसके बजूद पर अक्सर सवाल किया जाता है और वीडियो में जैसे दिखाई दे रहा है इस प्रजाती एक जलपरी जैसी दिखाई दे रहा है और बहुत सी लोगों ने जहां इस वीडियो को एक फेक वीडियो बताया ग मचली पकरने के टाइम में इन लोगों को मिला लोग इसकी इस बात का एकिन नहीं करेंगे इसलिए उन्होंने इस वीडियो को बनाया इस वीडियो को देखने के बाद यही लग रहा है के के इन दोनों का बयान सज भले ही ना हो लेकिन बिल्कुल जुटा भी नहीं लगता आपको क्या लगता है इसके बारे में अपना राय कॉमन बक से जरूब दीजिएगा नवेंबर 2015 अमरीका में एक यूट्यूब चैनल ने इस वीडियो को अपलोट किया था जिस वीडियो में दिखाई दे रहा है कि कुछ लोग एक जलपरी जैसे जीवों को उठाते हुए ले जाता है मीडिया के खबरों के अनुसार बगगानिकों ने पहले इस जीव को समुंदरों में ही मार डाला ताके उस पर बगगानिक रिसर्च कर सके वही साइन्टिस्ट लोग इस वीडियो को एक एडिटिंग वीडियो कहा अब सच्चा कौन है और जुटा कौन ए आज तक कोई भी नहीं जानता और अभी जो वीडियो क्लीप आपको दिखाने जारहे है इस वीडियो की ज़्यादा जानकारी तो नहीं मिल सका है लेकिन इतना आसानी से आपको दिखाई देगा के इस वीडियो में पाणी के भितर एक रहष्च में जलपरी जैसी चीजी जा रहा है जो समुंदरों के पानी में तैरती हुई दिखाई दे रहा है जैसे ही अमेरिका के उस वीडियो क्लिप में दिखाई दे रहा था ना जाने क्यों लोग इस वीडियो को भी एक फेक वीडियो ही बताता है आपको क्या लगता है जलपरीया है हम कॉमन करके अपना राय जरूर दीजिएगा और दोस्तों जो दिखाई दे रहा है वही सच हो ऐसा हो नहीं सकता और जो नहीं दिखाई दे रहा है वही सच हो सकता है इसमें आपना राय हम लोगो को कॉमन में जरूर दीजिएगा और हिंदी नौलज की इस चैनल को अगर आपक तो मिलते हैं बहुत जल्द एक नए वीडियो के साथ तब तक अपने फैमिली के साथ सस्त और सुरक्सिद रही हैगा